om Shanti. आज के बाबा के महावाक्य हैं। आज है बाईस पाँच दो हज़ार इक्कीस। मुरली का सार है, मीठे बच्चे अपना सब कुछ ईश्वरीय सेवा में सफल कर भविष्य बना लो, क्योंकि मौत सिर पर है। आज की मुरली का प्रश्न है, ज्ञान सुनते हुए भी बच्चों में उसकी धारणा क्यों नहीं होती है? उत्तर है, क्योंकि विचार सागर मंथन करना नहीं आता है। बुद्धि योग देह और देह के संबंधों में लटका हुआ है। पहले जब बुद्धि से मोह निकले तब कुछ धारणा भी हो। मोह ऐसी चीज है जो एकदम बंदर बना देती है। इसलिए बाप बच्चों को पहला पहला वायदा याद दिलाते हैं, देह सहित देह के सब संबंधों को भूलो और मुझे याद करो। आज की मुरली का गीत है, भोलेनाथ से निराला कोई और नहीं। ओम शांति। बाबा बैठ बच्चों को समझाते हैं। अब बच्चों को ये तो अच्छी तरह मालूम है कि बेहद के बाप को ही कहा जाता है बिगड़ी को बनाने वाला। कृष्ण बिगड़ी को सुधार नहीं सकते। गीता का भगवान कृष्ण नहीं, शिव बाबा है। शिव बाबा तो रचयिता है और कृष्ण है रचना। स्वर्ग का वर्षा देने वाला है। स्वर्ग का रचयिता तो भी हो सकता है। यही भारत की मुख्य बड़े से बड़ी भूल है। श्री कृष्ण को बाबा कोई कह नहीं सकता, वर्षा तो बाबा से ही मिलता है और भारत को ही मिला था। भारत में ही श्री कृष्ण शहजादा और राधे शहजादी गाई हुई है। महिमा ऊंच से ऊंच एक बाप की है। श्री कृष्ण है ऊंच से ऊंच रचना, विश्व का मालिक। उनको कहा जाता है सूर्यवंशी डेटी डिनास्टी। गीता आदि सनातन देवी देवता धर्म का शास्त्र है। सतयुग में तो किसी को ज्ञान सुनाया नहीं है, संगम पर ही बाबा ने सुनाया है। चित्रों में भी पहले ये सिद्ध करना है, दोनों के चित्र देते हैं। गीता का भगवान ये रचयिता है जो पूर्ण जन्म रहित है, ना कि श्री कृष्ण रचना। तुम जानते हो शिव बाबा ही हीरे तुल्य बनाते हैं। गाया भी जाता है हीरे तुल्य कौड़ी तुल्य। बच्चों की बुद्धि में भी ये रहना चाहिए कि बाप का फरमान है, तुम मुझे याद करो और वर्षे को याद करो। वह है बेहद का बाप, कृष्ण तो है हद का मालिक। भल विश्व का राजा बनता है, शिव बाबा तो राजा नहीं है ना। गीता की वास्तव में बड़ी महिमा है।
साथ साथ भारत की भी बड़ी महिमा है। भारत सब धर्म वालों का बड़ा तीर्थ है। सिर्फ कृष्ण का नाम डालने के कारण सारा महत्व उड़ गया है। इस कारण ही भारत कौड़ी तुल्य बन गया है। है तो ड्रामा अनुसार, परंतु सावधान करना होता है। बाबा समझाते बहुत अच्छी रीति है। दिन प्रतिदिन गुह्य बातें सुनाते रहते हैं तो फिर पुराने चित्रों को बदलकर दूसरा बनाना पड़े। ये तो अंत तक होता ही रहेगा। बच्चों को बुद्धि में अच्छी रीति याद रखना चाहिए कि शिव बाबा हमको वर्षा दे रहे हैं। कहते भी हैं मामेकम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। कृष्ण को याद करने से विकर्म विनाश नहीं होंगे। वह तो सर्वशक्तिमान तो है नहीं ना। सर्वशक्तिमान बाप है, वर्षा भी वही देते हैं। मनुष्य कृष्ण को ही याद करते रहते हैं। अच्छा समझो, कृष्ण ने कहा है, वे भी तो यही कहते हैं ना कि देह के संबंध छोड़ मामेकम याद करो। आत्मा तो बाप को याद करेगी ना। कृष्ण तो सभी आत्माओं का बाप नहीं है। ये सब विचार सागर मंथन कर बुद्धि में धारण करना चाहिए। कोई कोई मोह में फंसने के कारण फिर धारणा नहीं कर सकते। तुम गाते आए हो और संग तोड़ आप संग जोड़ेंगे। मेरा तो एक बाबा दूसरा ना कोई। परंतु मोह फिर ऐसी चीज है जो एकदम बंदर बना देते हैं। बंदर में मोह और लोभ तो बहुत होता है। साहूकार लोगों को भी समझाया जाता है, अभी मौत सामने खड़ा है, ये सब ईश्वरीय सेवा में लगाओ और भविष्य बना लो। परंतु बंदर के मुआफिक लटक पड़ते हैं, छोड़ते भी नहीं हैं। बाप कहते हैं जो भी देह सही देह के सब संबंध हैं उनसे बुद्धि योग हटाओ, बाबा की श्रीमत पर चलो। तुम कहते हो ये धन बाल बच्चे आदि सब ईश्वर ने दिया है और वे खुद आए हैं। कहते हैं तुम्हारा ये धन दौलत आदि सब खत्म हो जाना है। किसी की दबी रहेगी धूल में, किसी की राजा खाए। अर्थक्वेक आदि होगी, ये सब खलास हो जाएगा। एरोप्लेन भी गिरते हैं व आग आदि लगती है तो पहले पहले अंदर चोर घुसते हैं। जब तक पुलिस आती है तो बाबा समझाते बच्चे देहधारियों से मोह निकालना चाहिए। मोह जीत बनना है, देह अभिमान है सबसे पहला नंबर दुश्मन। देवताएं तो देही अभिमानी हैं, देह अभिमान में आने से ही विकारों में फंसते हैं। तुम आधा कल्प देह अभिमानी रहते हो, अब देही अभिमानी होने की प्रैक्टिस करनी है। जो भी मनुष्य मात्र है बिल्कुल ही इन बातों को नहीं जानते हैं, ना परमात्मा को जानते हैं।
आत्मा क्या, परमात्मा क्या, कितने जन्म लेती, कैसे पाठ बजाती, बाबा ने कहा कुछ नहीं जानते हैं। हम एक्टर्स हैं, ये किसी को भी मालूम नहीं है, इसलिए उनको आरफन के निधन के कहा जाता है। वह तो कह देते आत्मा ज्योति में लीन हो जाती है, परंतु आत्मा तो अविनाशी है। आत्मा में ही चौरासी जन्मों का पाठ ढूंढा हुआ है। कहते भी हैं आत्मा स्टार है, फिर भी समझते नहीं हैं। आत्मा सो परमात्मा कह देते हैं, बाप को बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। आत्मा के लिए भी कहते हैं भ्रकुटी के बीच में चमकता है सितारा। परमात्मा के लिए तो कुछ नहीं बताते हैं। उनको परम आत्मा कहा जाता है, वह भी परम धाम में रहते हैं। वह भी बिंदी है ना, सिर्फ पूर्ण जन्म रहित है। आत्माएं पूर्ण जन्म में आती हैं। परमात्मा के लिए कहा जाता है ज्ञान का सागर, आनंद का सागर, पवित्रता का सागर है। देवताओं को ये वर्षा किसने दिया? सो भी बाप ने ना। सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, ये है देवी देवताओं के गुण। इन देवताओं जैसा अभी कोई है नहीं। उन्हों को ये वर्षा कैसे मिला, ये कोई को मालूम नहीं है। बाबा ही आकर हम बच्चों को समझाते हैं, उनको ही ज्ञान का सागर कहा जाता है। इस समय आकर बाबा ज्ञान देते, फिर प्राय लोप हो जाता है। फिर होती है भक्ति, उनको ज्ञान नहीं कहा जा सकता। ज्ञान से तो सद्गति होती है, जब दुर्गति हो तब सर्व का सद्गति दाता ज्ञान का सागर आए। बाबा ही आकर ज्ञान का स्नान कराते हैं, वह तो पानी का स्नान है, उससे सद्गति हो नहीं सकती। ये थोड़ी बातें भी धारण करनी चाहिए। मुख्य जो अच्छे अच्छे चित्र हैं वे बड़े अच्छे होने चाहिए, जो कोई अच्छी रीति समझ जाए। अक्षर बड़े अच्छे हों, चित्र बनाने वालों को ये बुद्धि में रखना चाहिए। बाबा ने कहा किसी को भी बुलाना है, निमंत्रण दे करके कि आकर परम पिता परमात्मा का परिचय लो और भविष्य इक्कीस जन्म के लिए बाबा से वर्षा लो। भाई और बहनों, पारलौकिक बाप से बेहद सुख का स्वराज्य कैसे मिलता है, सो आकर समझो। बेहद के बाप से वर्षा पाना सीखो, इसमें डरने की तो बात नहीं है। कितना बुलाते हैं पतित पावन आओ। बाबा भी कहते हैं काम महाशत्रु है। पावन दुनिया में जाना है तो पवित्र जरूर बनना है। पतित उनको कहा जाता जो विकारों से जन्म लेते हैं। सतयुग त्रेता में तो विष होता नहीं, उनको कहा जाता है संपूर्ण निर्विकारी दुनिया।
विकार तो है ही नहीं ना, फिर ये तुम क्यों पूछते हो बच्चे कैसे पैदा होते हैं? तुम निर्विकारी तो बनो ना। बाबा ने कहा बच्चा जैसे होना होगा वैसे हो जाएगा, तुम ये पूछते ही क्यों हो? तुम बाप को याद करो तो जन्म जन्मांतर के विक्रम विनाश हो जाएं। ये तो है ही पाप आत्माओं की दुनिया, वह है पुण्य आत्माओं की दुनिया। ये भी अच्छी रीति बुद्धि में बिठाना है। भक्ति का फल भगवान आकर देते हैं। बाबा ही सर्व का सद्गति कर स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। बाप कहते अब पवित्र बनो, मामेकम याद करो। ये है महामंत्र। बाबा से वर्षा तो जरूर मिलेगा। बाप कहते हैं तुम मुझे याद करो तो तुम सतो प्रधान बन जाएंगे। सीढ़ी पर भी समझाना है, दिन प्रतिदिन हर चीज़ सुधरती जाती है, इसमें क्लियर करके लिखना है। ब्रह्मा के द्वारा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना होती है। जब आदि सनातन देवी देवता धर्म था तो और कोई धर्म नहीं था। जो पवित्र बनते हैं वही पवित्र दुनिया में आएंगे। जितनी ताकत तुम्हारे में बढ़ती जाएगी उतना पहले आएंगे। सब इकट्ठे तो नहीं आएंगे, ये भी तुम जानते हो। सतयुग त्रेता में देवी देवताएं बहुत थोड़े होते हैं, फिर पीछे वृद्धि को पाते हैं। प्रजा में तो ढेर होंगे, समझाने वाले भी बड़े अच्छे होने चाहिए। बोलो बेहद के बाप से आकर के वर्षा लो, जिसको पुकारते हो ना, हे बाबा, उनका वास्तव में नाम ही शिव है। ईश्वर व प्रभु भगवान कहने से ये नहीं समझते कि वे बाप है, उनसे वर्षा मिलना है। शिव बाबा कहने से वर्षा याद आता है ना, उनको कहते हैं शिव परमात्मा नमः। परमात्मा का नाम तो बताओ ना। बाबा कहते नाम रूप से न्यारा तो कोई है नहीं, उनका तो शिव नाम है, सिर्फ शिवाय नमः भी नहीं कहना है, कहना है शिव परमात्मा नमः। हर एक अक्षर को बहुत अच्छी रीति क्लियर करके समझाना होता है। शिवाय नमः कहने से बाप का मजा नहीं आता है। मनुष्य ने तो सब नाम अपने ऊपर ही रख दिए हैं। तुम जानते हो मनुष्य को कभी भगवान नहीं कह सकते। ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी देवता कहा जाता है। बाबा रचयिता तो एक ही निराकार है। जैसे लौकिक बाप बच्चों को रचते हैं, वर्षा देते, वैसे बेहद का बाप भी वर्षा देते हैं। भारत को विश्व का मालिक बनाते हैं। सारी दुनिया का पतित पावन तो एक ही बाप है, ये थोड़े ही कोई जानते हैं। हमारे धर्म स्थापक भी इस समय पतित कब्र दाखिल है।
अभी तो सबकी कयामत का समय है, बाबा ही आकर के सबको उठाएंगे। कयामत के समय ही खुदा भगवान आते हैं, वही ज्ञान का सागर है। लिखा हुआ भी है, सागर के बच्चे भस्मीभूत हो गए थे, अर्थात काम चिता पर बैठकर काले आयरन एज बन गए थे। अच्छा, फिर सुंदर कैसे बनेंगे? तो बाबा कहते हैं ज्ञान की यात्रा से। योग अक्षर कहने से मनुष्य मूंझ जाते हैं। बाप कहते मुझे याद करो तो अंतमति सो गति हो जाएगी। कितना सहज बाबा समझाते हैं, फिर भी ये बातें बुद्धि में क्यों नहीं बैठती? क्योंकि देह अभिमान बहुत है, इसलिए धारणा नहीं होती है। बाबा बड़ी अच्छी युक्ति बताते हैं। बेहद के बाप ने जिसको याद करते हैं उसने आकर क्या किया? जरूर भारत को स्वर्ग बनाया था। हद का वर्षा तो जन्म जन्मांतर बाबा लेते आए हैं। अब बेहद के बाप से इक्कीस जन्म के लिए बेहद का वर्षा लो। सतयुग त्रेता में देवताएं राज्य करते थे, सूर्यवंशी, फिर चंद्रवंशी, फिर सोवैश्यवंशी, फिर है शूद्रवंशी। सो अक्षर डालने से सिद्ध होता है, वही पूर्ण जन्म लेते हैं, वर्णों में आते हैं। बाबा समझाते तो सबको हैं, तुम सम्मुख बैठे हो तो खुश होते हो। कोई कोई की तकदीर में नहीं है तो सर्विस भी नहीं करते। सर्विस करेंगे तो नाम भी होगा। कहेंगे बाबा की बच्चियां कितनी होशियार हैं, सब काम करती हैं, हमको स्वर्ग की बादशाही का वर्षा देती हैं। ये माल भी देती हैं, ये भी चित्र हैं, अंधों के आगे आईना। इसमें जादू आदि की तो बात ही नहीं है। बाबा ने कहा पवित्रता की ही मुख्य बात है। समझते भी हैं ये अंतिम जन्म है, स्वर्ग में चलना है तो पवित्र जरूर बनना है। देखो विनाश तो सामने खड़ा है ना, पावन जरूर बनना पड़े। सन्यासी घर बार छोड़ते हैं पावन बनने के लिए। बाप कहते हैं विनाश सामने खड़ा है, मुझे याद करेंगे तो बेड़ा पार हो जाएगा। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाबा को नमस्ते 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 जी। गुड मॉर्निंग बाबा। धारणा के लिए मुख्य पॉइंट्स हैं। आज बाबा ने हम बच्चों को ये होमवर्क दिया है। पहली पॉइंट्स है, विनाश के पहले अपना सब कुछ सफल करना है।
ये कयामत का समय है, इसलिए पावन जरूर बनना है। दूसरी पॉइंट है, देहधारियों से मोह निकाल मोहजीत बनना है। देह अभिमान जो पहला नंबर दुश्मन है, उस पर विजय पानी है और सब संग तोड़ बाबा से बुद्धि योग जोड़ना है। आज का वरदान है, मनन शक्ति के द्वारा शक्तिशाली बन विघ्नों के फोर्स को समाप्त करने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। मनन शक्ति के द्वारा शक्तिशाली बन विघ्नों के फोर्स को समाप्त करने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। वर्तमान समय मनन शक्ति के द्वारा आत्मा में सर्व शक्तियां भरने की आवश्यकता है। इसके लिए अंतर्मुखी बन हर पॉइंट पर मनन करो तो मक्खन निकलेगा। बाबा क्या कहते हैं? बाबा जो भी हम बच्चों को महावाक्य देते हैं, अगर उस पर मनन चिंतन करेंगे तो क्या होगा? उसी से हमको शक्ति मिलेगी, एनर्जी मिलेगी और शक्तिशाली बन जाएंगे। ऐसी शक्तिशाली आत्माएं अति इंद्रिय सुख की प्राप्ति का अनुभव करती हैं। उन्हें अल्पकाल की कोई भी वस्तु अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर सकती है। उनकी मगन अवस्था के द्वारा जो रूहानियत की शक्तिशाली स्थिति बनती है, उससे विघ्नों का फोर्स समाप्त हो जाता है। स्लोगन है, ब्राह्मण संसार में सर्व का सम्मान प्राप्त करने वाले ही तख्त नशीन बनते हैं। ब्राह्मण संसार में सर्व का सम्मान प्राप्त करने वाले ही तख्त नशीन बनते हैं। ओम शांति।